राजधानी रायपुर के विधानसभा इलाके में एक तीन साल के बच्चे की हत्या कर दी गई है। बालक की हत्या के बाद शव को झाड़ियों में फेंक दिया गया था। देर रात शव मिलने के बाद मामले का खुलासा हुआ। विधानसभा पुलिस अपचारी बालक से पूछताछ कर रही है। पुलिस के मुताबिक सड्डू के वीआईपी सिटी के पास लेबर क्वार्टर में एक मजदूर परिवार रहता है। शुक्रवार दोपहर से उसका तीन साल का बेटा उनके रिश्तेदार नाबालिग साथ निकला था। कुछ देर बाद परिजनों को बालक का ध्यान आया, उन्होंने उसे ढूंढना शुरू की। नाबालिग से भी पूछताछ की गई तो उसने जानकारी होने से इनकार कर दिया। बच्चे के नहीं मिलने से परेशान होकर के उसके परिजनों ने पुलिस को सूचना दी थी। पुलिस भी बालक की तलाश में लगी रही। इस बीच रात करीब साढ़े ग्यारह बजे बालक का शव वीआईपी सिटी के गोल चौक के पास झाड़ियों में मिला। इसकी सूचना पर पुलिस की टीम मौके पर पहुंची और शव को पोस्टमार्टम के लिए भेजा गया है। प्राथमिक जांच में बालक की हत्या गला दबाकर करने का पता चला है। मामले में पुलिस ने नाबालिग बालिग से पूछताछ की है। हत्या किस वजह से किया गया है, इसका पता नहीं चल सका है। इस मामले पर अभी और खुलासे होने बाकी है।